नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel travel story में। दोस्तों आज हम आपको लेकर चलेंगे uttarakhand के हिमालय की तलहटी और पवित्र गंगा नदी के किनारे बसा एक प्राचीन शहर ऋषिकेश में। तो चलिए दोस्तों, हम अपना सफ़र शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ऋषिकेश के इतिहास के बारे में थोड़ी जानकारी देना चाहूँगा। तो हिमालय की तलहटी और पवित्र गंगा नदी के किनारे बसा एक प्राचीन शहर ऋषिकेश है। यह प्राचीन शहर एक पवित्र हिंदू तीर्थ स्थल होने के साथ विश्व योग राजधानी यानी कि वर्ल्ड योगा कैपिटल के लिए भी प्रसिद्ध है। ऋषिकेश भारत के uttarakhand राज्य के dehradoon जिले में एक तहसील है। हिमालय की तलहटी में ऋषिकेश को गढ़वाल हिमालय के प्रवेश द्वार gateway of the Garhwal Himalayas भी कहते हैं। एक प्राचीन शहर होने के कारण ऋषिकेश के साथ अनेक पौराणिक कथाएं भी जुड़ी हुई हैं। हिंदू धर्म पुराणों में समुद्र मंथन से जुड़ी एक पौराणिक कथा के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान निकले हुए विष को भगवान शिव ने इसी स्थान पर पिया था। विष पीने के बाद भगवान शिव के कंठ नील पड़ गए थे और उसी समय से भगवान शिव को नीलकंठ के नाम से जाना गया। विश्व प्रसिद्ध लक्ष्मण झूले से संबंधित एक अन्य कथा के अनुसार भगवान राम ने वनवास के दौरान यहाँ के जंगलों में अपना समय व्यतीत किया था। अपने वनवास के समय भगवान राम को एक बार जब पवित्र गंगा नदी पार करने की आवश्यकता पड़ी, तब उनके छोटे भाई lakshman ने इस जगह रस्सी से एक पुल बनाया, जिसे आज हम लक्ष्मण झूला के नाम से जानते हैं।